क्या बच्चों को पाउडर लगाना safe है? बच्चों को पाउडर लगाने के बारे में डॉक्टर्स का क्या कहना होता है? shamriza baby's care channel को सब्सक्राइब करें। वीडियोस की न्यू नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। Hello mom and dads, welcome to shamriza baby's care. क्या बच्चों को पाउडर लगाना सुरक्षित है? मार्केट में तो बहुत सारे अच्छे अच्छे ब्रांड के पाउडर अवेलेबल हैं जो सारी माँ अपने बेबीज़ को लगाती हैं। नहलाने के बाद अपने बच्चों को भला कौन पाउडर नहीं लगाता होगा, पर पाउडर लगाने के बहुत सारे नुकसान होते हैं। बच्चों के हेल्थ पर इसका इफ़ेक्ट पड़ सकता है। तो आइए जानते हैं बच्चों को पाउडर क्यों नहीं लगाना चाहिए, पाउडर लगाने से क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है और अगर आप पाउडर लगाना चाहती हैं तो किन बातों के ध्यान रखने की ज़रूरत है। इन सभी बातों को बताने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, बेबी से रिलेटेड या प्रेगनेंसी से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बच्चों को पाउडर क्यों नहीं लगाना चाहिए, क्या कारण है जिसकी वजह से डॉक्टर ज़्यादा पाउडर लगाने के लिए मना करते हैं। एक रिसर्च से पता चला है कि पाउडर लगाने की वजह से बच्चों में बहुत ज़्यादा रेस्पिरेटरी इश्यूज़ होते हैं, ख़ास तौर से वे बच्चे जो प्रीमेच्योर होते हैं या उनको कोई हार्ट डिजीज़ है या उनको पैदा होते ही अस्थमा, ब्रोंकाइटिस या और कोई रेस्पिरेटरी इश्यूज़ है तो उनको ये बीमारियां होने के चांसेस और भी बढ़ जाते हैं और उन्हें सांस लेने में बहुत दिक्कत होती है। रिसर्च में तो यहाँ तक बताया गया है कि अगर सावधानी नहीं बरती गई तो आगे जाकर बच्चे के फेफड़े का कैंसर भी हो सकता है। इसलिए काफ़ी स्टडी के बाद डॉक्टर्स का कहना है कि छोटे बच्चों के लिए पाउडर का इस्तेमाल कम ही करना चाहिए। दो बातों पर ध्यान रखने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। नंबर वन, आप जब भी पाउडर लगाते हैं तो उसे सेक करके लगाते हैं। उससे क्या होता है, पाउडर जितना शरीर में रहना है रह जाता है और उसके अलावा उड़कर हवा में मिल जाता है और वो हवा बेबी के सांस के साथ उसके अंदर चली जाती है। बच्चे का बॉडी सिस्टम बहुत वीक होता है। जब बच्चे पैदा होते हैं और वे पार्टिकल्स जो बच्चे ने सांस के अंदर लिए हैं धीरे-धीरे जाकर बच्चे के एयरवेज में, रेस्पिरेटरी ट्रैक में, चेस्ट में या फिर बच्चे के फेफड़ों में जाके सिस्टम को ब्लॉक कर देते हैं। और जब हम अपने बच्चों पर लगातार पाउडर यूज़ करते हैं तो, तो जो पार्टिकल्स जाके रेस्पिरेटरी सिस्टम को ब्लॉक कर रहे होते हैं अब वो डैमेज होना शुरू हो जाते हैं, जिससे बच्चे को घुटन भी हो सकती है और रेस्पिरेटरी डिजीज़ हो सकती है।
नंबर टू, अभी एक रिसर्च में ये भी पता चला है कि बेबी गर्ल्स के जेनेटिव सिस्टम पे जब पाउडर को रेगुलरली लगाया जाता है तो 40 फ़ीसदी चांसेस में ओवेरियन कैंसर के मामले बढ़ गए। उन बेबीज़ और औरतों के अंदर जो लगातार जेनेटिव सिस्टम पर पाउडर यूज़ कर रहे थे। तो आप अपने बेबी गर्ल को अगर पाउडर लगाते हैं तो आप उन्हें लगाना बंद कर दें, उनके प्राइवेट एरिया पर पाउडर बिल्कुल भी ना लगाएँ। माएँ ऐसी होती हैं जो डायपर के रेशे से बचने के लिए अपने बच्चों को प्राइवेट एरिया में भी पाउडर लगाती हैं। आप गर्ल्स चाइल्ड पे बिल्कुल भी पाउडर ना लगाएँ, उससे ओवेरियन कैंसर का चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर आप अपने बच्चों के शरीर में पाउडर लगाना चाहती हैं तो इसके लिए आपको पाउडर लगाने का तरीका बदलना होगा। बच्चों के शरीर पर डिब्बे से सीधा पाउडर लगाने और मलने से बहुत सारा पाउडर उसके मुंह में चला जाता है। इसलिए जब भी पाउडर लगाएं, बच्चों से कम से कम एक मीटर दूर रहकर पाउडर को अपने हाथों में गिराएं, हाथों में ही मलकर झाड़ लें। फिर बच्चों के शरीर पर हल्के हल्के रगड़ कर बिना थपथपाए हुए लगाएं। और ध्यान रहे कि बच्चों के हाथ में पाउडर का डिब्बा खेलने के लिए नहीं दें। डायपर के रेशे से बचने के लिए बच्चों के जांघों पर ही पाउडर लगाएं, उनके प्राइवेट एरियाज़ पर बिल्कुल भी पाउडर ना लगाएं और बहुत कम मात्रा में लगाएं। बच्चों के प्राइवेट पार्ट्स के पास पाउडर बिल्कुल भी ना लगाएं, खासकर गर्ल चाइल्ड के लिए विशेष ध्यान दें, क्योंकि इससे ओवेरियन कैंसर का भी खतरा होता है। बहुत सारी माँ पाउडर लगाने के लिए पफ का यूज़ करती हैं। पफ का यूज़ करना आज ही बंद कर दें, क्योंकि इससे पाउडर ज़्यादा मात्रा में उड़ता है। तो गाइज, इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि पाउडर क्यों नहीं लगाना चाहिए, डॉक्टर्स का इस बारे में क्या कहना होता है और अगर आप पाउडर लगाना चाहती हैं तो उसका क्या सही तरीका होता है। मैंने अपनी पूरी कोशिश की है आपको इस बारे में बताने की। अगर आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सारी माँ को इस इन्फॉर्मेशन के बारे में पता चल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। अगर।